दोस्तों, बॉलिवुड हो, पॉलिटिक्स हो या इंडस्ट्रियलिस्ट, सारी फील्ड्स नेपोटिजम का शिकार हुई है जहां लोगों ने अपनी फैमिलीज के प्रोफेशन को इनहेरिट किया है। Well, recent times में कई बार cricket पर भी नेपोटिजम का धबा लगाने की कोशिश करी गई है, जहां members from the same family have represented their nation. But cricket में सबसे बड़ा difference ही ये है कि इस मुकाम तक पहुँचने के लिए योगिता का होना बेहत जरूरी है। और cricket की दुनिया में ऐसा कई बार हुआ है जब दो भाईयों ने एक साथ एक ही समय इंटरनेशनल लिविल पर अपनी country को represent किया है। नमस्कार दोस्तों, Cricket Line Guru में आप सभी का स्वागत है भाई, आज के वीडियो में we will talk about popular real brothers in cricket that have completely mesmerized the world together. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा-फट से सब्सक्राइब कर लें जिससे आप हमारे किसी भी वीडियो को मिस ना करें। इस popular brother duo की लिस्ट में सबसे पहला नंबर आता है स्टीव वॉग और मार्क वॉग का। आपको शायद ना पता हो कि ये दोनों twin brothers हैं। स्टीव वॉग ऑस्टेलिया के सबसे सफल test captain रह चुके हैं जहां 1999 World Cup के winning कपतान भी ये रहे थे। स्टैट्स की बात करें तो 493 international matches में इनके खाते में total 18,500 runs हैं with 35 centuries वहीं दूसरी और Mark Walk ODI matches के दमदार बल्ले बास रहे हैं और इन्होंने total 372 international matches में 16,529 runs with 38 centuries बनाई हैं। लिस्ट में आपे दूसरा नंबर है L.B. Markle और Mornay Markle का। भाई मॉरकल बंदूओं ने 2006 से 2012 के बीच कई बार South Africa की team को represent किया है। मॉरने से 3 साल बड़े L.B. Markle South Africa के लिए as an all-rounder perform करते थे and he was a big hitter especially in the limited overs. Also he was a decent bowler। वहीं Mornay Markle right arm fast bowler थे जो South Africa के 5th leading wicket taker हैं। आपको बता दें कि इनके फादर अलबर्ट मॉरकल भी first class क्रिकेटर थे और कई domestic matches में शांदार perform कर चुके हैं। यहाँ पर तीसरा नंबर है इंडिया के हार्दिक पांडिया और क्रुनाल पांडिया का। दोनों ही भाई इंडिया के star all rounder हैं जिनोंने क्रिकेट में कई दफे जंडे गाड़े हैं। हार्दिक ने जहाँ 11 test, 57 one day और 47 T20 international matches अभी तक खेले हैं। तो वहीं क्रुनाल ने 18 T20 international matches में शिरकत की हैं। हाला कि क्रुनाल हार्दिक से बड़े हैं लेकिन Indian team में हार्दिक की entry क्रुनाल से पहले हुई है। गौर तलब है कि आखरी बार दोनों भाईयों ने 2019 में New Zealand के खिलाफ इंडिया को represent किया था। और अब इंग्लैंड के खिलाफ होने वाले One Day International में team India के squad में जगह बनाई है। Brother duo की list में अगला नंबर है जिंबावे के Andy Flower और Grant Flower का। भाई मारा जाता है कि 1990 में Flower बंदों ने जिंबावे cricket की नीव रखी थी। बड़े भाई Andy ने total 276 matches में country को represent किया है और 11,580 runs score किये हैं with 16 centuries, Andy 10 साल तक जिंबावे के wicket keeper भी रहे हैं। वहीं Grant Flower as an all-rounder team में खेलते दिखे हैं जिनोंने 288 matches में 10,028 runs, 12 centuries and as a spinner 129 wickets अपने नाम किये हैं। वदोद्रा के पठान बंदू यानि की इर्फान और यूसु पठान इंडिया के सबसे popular brother duo रह चुके हैं जिनोंने पाकिस्तान के अगेंस 2007 के iconic T20 World Cup में debut किया था और एक साथ इंडिया को कई बार जीत दिलाने में सफल हुए हैं। अब ही इंटरनेशनल क्रिकेट में छोटे भाई इर्फान ने पहले शिरकत करी हैं। इंडिया का पेस अटैक लीट करने वाले इर्फान विस्पोटक बल्लेबाज भी रह चुके हैं। इर्फान इंडिया के लिए टोटल 173 मैचेस खेल चुके हैं जिसमें 301 विकेट और 2821 रंस शामिल हैं। वहीं यूसफ पठान पावर हिटर के तौर पर जाने जाते हैं। साथ ही यूसफ ICC World Cup 2007 और ICC World Cup 2011 का हिस्सा भी रह चुके हैं। He was also a part-time spinner जिनके खाते में 50 विकेट शामिल हैं। दोनों भाईयों को रिटायर हुए काफी समय हो चुका हैं। लेकिन अभी भी दोनों एक साथ Road Safety World Series में इंडिया लेजेंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगला नंबर है शौन मार्श और मिचल मार्श का। भाई मार्श ब्रदर्स ने साथ में काफी दफे ऑस्ट्रेलिया को रिप्रेजेंट किया हैं। गौर तलब है कि उनके फादर जी ओफ मार्श भी ऑस्ट्रेलिया को 50 टेस्ट और 117 ODIs में रिप्रेजेंट कर चुके हैं। 37 साल के ओपनर शौन मार्श ने ऑस्ट्रेलिया के लिए 38 टेस्ट में 2265 रन्स बनाए हैं। जबकि उनके छोटे भाई मिशेल मार्श ने 32 टेस्ट, 60 वंडे और 20 T20 इंटरनेशनल मैचेस भी अभी तक खेले हैं। दोनोंने बिग बैश T20 लीग में भी एक ही टीम पर्च स्कॉचर्स को रिप्रेजेंट किया है। तो दोस्तों ये थे कुछ पॉपिलर ब्रदर डूओ जिनोंने क्रिकेट जगत में खूब वावाई लूटी है और फैंस के चहेते रहे हैं। दोस्तों आपकी फेवरिट जोडी कौन सी है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो में बस इतना ही फिर हाजर होंगे क्रिकेट की तमाम लेटेस्ट अपडेट्स के साथ सो स्टे टून एंड कीव वाचेंग क्रिकेट लाइन गुरू